थेरो कोई ज़रूरत ने पुलिस को मेरे दर्वाजे पर बुलाने की मगर बड़े भाई यह दवी मैं अभी तक मारा नहीं हूं घर की छोटी मोटी उल्जने मैं खुद सुल जा सकता हूं साब जी इन्हें डाटी है अभी का भी डाटी है हरे छोटी मलकिन के गहने चोरी हो गए और यह लोग हम पर शक कर रहे हैं यह लोग सोच रहे हैं कि हो गहने हम कहीं बेचा है बाकी के रुपए कहा है क्रिश्णा क्या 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 पूछ आपने साब जी मैं पूछ रहा हूं कि बाकी के रुपए कहा है यह आप पूछ रहे हैं साब जी अपने क्रिश्णा से देखो क्रिश्णा गलत यहर इंसान से होती है तुम मुझे सही सही बता दो कि कहने तुमने कहां बेचे मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगा अब कहने के लिए बाकी ही क्या है साब जी एक छूटा सा सवाल पूछके आपने बहुत कुछ कह दिया है साब जी अब तो अप पुलिस को भी बुलाईए उसी साब जी कि इजए आज तुमने मिक्टे में मिला थी किया कुछ नहीं किया थे मैंने तुम्हें लिए उसका मुझे तुमने ये बतला दिया बादा जिस दिन मेरी फैक्टरी जलकर राख हो गई थी और में बर्बाद हो गया था मुझे उतना दुख नहीं हुआ था कृष्णा जितना आज यूआ जब तुमने इस घर में चोरी किया साप जी बच्पन में जब हमारे माबाप मर गए थे न खौर मनात हो गए थे न तब भी हमें इतना दुख नहीं हुआ था जितना दुख हमें आज हुआ है जब आपने हमें चोर कहा साप जी आपने हमें चोर कैसे कहा साप जी और ज्यादा सफाई देने की जरूत नहीं है तुरो जा, मेरी नजरों से तुरो जा, निकल जा इस घर से, अरे इस घर से ही क्या, इस गाउ को ही छोड़कर चले जाएंगे, हरे मुझ जनात का क्या है, काट लेंगे अपनी जिन्दगी कहीं भी, इतने साल इस घर में बेफिक्री से ये समझ कर काट लिये, कि साहब जी का हा हुआ किसी बात की, मगर नहीं, अब हम जान गए है कि इस दुनिया में अनात का कोई नहीं होता, हम जा रहे हैं साब जी, और इस घर में कभी नहीं आएंगे अभी, निकल जा, तुबारा इस घर की डेलीज में कदम भी रखा, तो मेरा मरा हुआ मुझ देगे गा तु, आरे